3.8 परमाणू संख्या और द्रविमान संख्या अटोमिक नंबर एंड मास नंबर गोल्ड स्टीन द्वारा 1886 में केनाल किल्णों की खोज हुई ये किल्णे धनावेशित थी उनके द्वारा दूसरे अव परमाणू कन प्रोटोन की खोज हुई प्रोटोन पर धनावेश होता है प्रोटोन का आवेश इलेक्ट्रोन के आवेश के बराबर किन्तु विपरीथ होता है 1932 में जे चैडविक ने एक और अव परमाणू कन नूट्रोन को खोज निकाला जिसका द्रविमान प्रोटोन के बराबर था और उस पर कोई आवेश नहीं अनावेशित था यह कन हाइड्रोजन को छोड़ कर सभी परमाणू के नाभिक में पाया जाता है परमाणू के अव परमाणू कनो के अध्यान के बाद यह निसकर्ष निकलता है कि पर्माणू में इलेक्ट्रोन, प्रोटोन और नीट्रोन होते हैं प्रोटोन और नीट्रोन पर्माणू के नाभिक में होते हैं और इलेक्ट्रोन नाभिक के बाहर कक्षा में होते हैं उदासीन पर्माणू में प्रोटॉन की संख्या इलेक्ट्रोन की संख्या के बराबर होती है पर्माणू में उपस्थित खुल प्रोटॉन की संख्या को पर्माणू संख्या कहते हैं इसे जड़ द्वारा प्रदर्शित किया जाता है इसी प्रकार व्यवहारिक रूप से हुद पर्मानू का द्रव्यमान पर्मानू के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन और नुट्रोन के योग के आधार पर ग्याद किया जाता है जिसे द्रव्यमान संख्या कहते हैं द्रव्यमान संख्या को नापने की इकाई यू यूनिफाइड मास है नाभिक में उपस्थित और पर्मानू कन प्रोटॉन और नुट्रोन को नुकलियोन भी कहते हैं समानिता एलेक्ट्रोन को E-, प्रोटॉन को P- प्लस तथा नुट्रोन को N द्वारा दर्शाया जाता है किसी परमानू को दर्शाने के लिए परमानू संख्या, द्रव्यमान संख्या और तत्व का प्रतीक इस प्रकार लिखा जाता है उदाहरण के लिए सोडियम की परमानु संख्या 11 और द्रविमान संख्या 23 है इसे इस प्रकार लिखते हैं लीथियम और केल्शियम में नेट्रोनों की संख्या क्रमशह 3 और 20 है लीथियम और केल्शियम की परमानु संख्या और द्रविमान संख्या को प्रतिकात्मक रूप में दर्शाईए